हाई दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह अपने Threads अकॉंट को प्राइविट कर सकते हैं अगर आप भी अपने Threads अकॉंट को प्राइविट करना चाते हैं तो इस वीडियो को यहन तक जरूर देखना आज मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका Threads अकॉंट प्राइविट हो जाएगा तो चलिए गए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब से रिक्वेश करता हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल एकन को प्रेस करना यहाँ पर आपको ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो मिलते रहेंगे अपने Threads अकॉंट को प्राइविट करने के लिए आपको Threads से एप ओपन कर लेना है Threads से आप ओपन करने के बाद आप इस पेज़ पर आ जाएंगे नीचे आपको बहुत सारे options दिखाई दे रहे हैं यहाँ से आपको पहले वाले option पर क्लिक करना है जैसे ही आप उस option पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज़ पर आ जाएंगे उपर आपको दो लखिरें दिखाई दे रही है उन लखिरों पर आपको क्लिक करना है जैसे ही आप उन लखिरों पर क्लिक करेंगे तो आप settings के page पर आ जाएंगे यहाँ से आपको privacy पर क्लिक करना है privacy पर क्लिक करने के बाद आप इस page पर आ जाएंगे यहाँ पर आपको option दिखाई दे रहा है private profile तो इस option को यहाँ से on कर लिजिए जैसे ही आप उस option को on करेंगे तो यह आपको कुछ permission पुछेगा switch to private account only approved followers will be able to see and interact with your content तो के पर क्लिक कीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना thread account जो है private हो चुका है तो इस तरह आप इस setting को करकर thread account को private कर सकते हैं वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को like करना और इसे interesting वीडियो पाने के लिए इस channel को subscribe कीजिए thanks for watching it